गोड anink मोण इस इससे पहले वाल więcej हमारा फृच उसमें हमने बदातर हैं की प्राइंट ही हुआ स्वाट आज एक entr magnetic property, magnetic property जैसा कि आपको पता है कि magnetism किसकी वज़े से होता है, unpaid electron की वज़े से, unpaid electron दो तरीगे से magnetic moment वे contribution करता है, first जब वो अपने orbital में घूम रहा होता है, तो उसकी वज़े से जो magnetic moment, magnetism जेनरेट होता है, उसको हम गहते हैं उसका orbital contribution या orbital magnetic moment, similarly, जब वो अपने axis के उपर spin करता है, तो उसकी वज़े से जो उसका contribution होता है, magnetism में, that is, spin contribution या spin momentum, इन दोनों की वज़े से, जब भी कोई भी हम यह कह सकते हैं, कि substances को दो केटेग्री में डिवाइड कर सकते हैं, diamagnetic, diamagnetic substances जब इनको magnetic field में रखा जाता है, तो इनके ओपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, यही कह लिजे कि यह magnetic field में, जो magnetic line of forces होती हैं, उनको यह repel करते हैं, इनके अंदर कोई भी unpaired electron नहीं होते हैं, magnetism हमेशा unpaired electron की वज़े से होता है, क्योंकि paired electron एक दूसरे की magnetic field को opposite direction में होने की वज़े से cancel कर देता है, दूसरे substances होते हैं, paramagnetic substances, जो की magnetic field में रखे जाने पर उसकी तरफ attract होते हैं, इनके अंदर unpaired electrons होते हैं, सो हमारी transition elements और उनकी compounds, इनके अंदर unpaired electron होते हैं, वो paramagnetic होते हैं, आपने देखा, अदूदे compounds, या transition metal ions, transition metal ions जिनके अंदर की unpaired electron हैं, वो paramagnetic होंगे, अब paramagnetic substances भी, मतलता हैं, जब हम बात कर रहा हैं, कि जो हमारे transition metal ions है, जिनके अंदर के unpaid electron है, तो ये paramagnetism कही तरीके का हो सकता है, first category होती है, जिसमें unpaid electron तो है, लेकिन वो अपने आपको, जिनका orientation फिक्स नहीं है, randomly oriented है, तो ऐसे substance room temperature के उपर तो magnet नहीं होते हैं, लेकिन जब उनको magnetic field में रखा जाता है, तो magnetic field से attract होते हैं, जैसे magnetic field को remove किया जाता है, वो वापस से normal substance बन जाते हैं, तो ये कहलाते हैं, paramagnetic substances, दूसरे होते हैं, फेरो मेगनेटिक, या फेरो मेगनेटेस्म, जब ये unpaid electron एक दूसरे के साथ में एक ही direction में align हो जाते हैं, तो उनका जो magnetic movement है, वो जोड़ जाता है, और फिर वो लॉक हो जाता है, उसको हम कहते हैं, फेरो मेगनेटेस्म, कि unpaid electron तो हैं, लेकिन उनका orientation इस तरीगे से हो रहा है, कि वो एक दूसरे को opposite कर रहा है, एक एटम अगर clockwise direction में है, तो दूसरा उसका anti-clockwise direction में होगा, तो इस तरीगे से उनके पास unpaid electron होते हुए भी total magnetic movement जो होता है, वो जीरो हो जाता है, और ऐसे substances कहलाता है, anti-ferromagnetism, इसके एक और केटेगरी होती है, that is fairy magnetism, और उसके अंदर हम देखते हैं, कि पदार जो है, वो पूरी तरह से उसका magnetism lock नहीं होता है, तो इसको हम कहते हैं, तो इसको हम कहते है, fairy magnetism, अगर इनको temperature के साथ study करना चाहें, कि paramagnetism, anti-ferromagnetism, and ferromagnetism, यह temperature के साथ किस तरीके से change होते हैं, तो हमें पता है, paramagnetic substance के अंदर, जो magnetic susceptibility काई, magnetism को मापने की काई है, magnetic susceptibility, तो magnetic susceptibility काई, temperature बढने के साथ साथ कम होती जाती है, क्यों होती है, क्योंकि temperature बढ़ने से, जो अपना thermodynamics को, जो disturbance, kinetic energy बढ़ जाती है, एटम्स के अंदर, और उसकी वज़े से, जो disturbance बढ़ जाता है, तो यह वापस से, रेंडमली ओरेंट होने लगते हैं, और इस वज़े से paramagnetism की value में कमी आती है, या यह कह लिजे कि magnetic susceptibility की value में कमी आती है, anti-ferromagnetism के case में, हमें पता है, temperature बढ़ने के साथ साथ, जब इनका जो opposite direction में alignment disturb होगा, तो definitely paramagnetism बढ़ेगा, यानि कि magnetic susceptibility की value बढ़ेगी, और एक point होता है, जिसे नील point कहता है, उसके बाद यह हमारे एक paramagnetic substance में convert हो जाएगा, फेरो-magnetic substances के अंदर, magnetic susceptibility काई की value बहुत हाई होती है, और जैसे जैसे temperature बढ़ता है, अगेन यहाँ पे भी disturbance होता है, और काई की value में कमी आती है, और एक point होता है, क्यूरी point उसके बाद यह normal paramagnetic substance में convert हो जाता है, हमारे transition elements यह सारी चीज़े शो करते हैं, मतलब maximum paramagnetic तो हैं, इसके लावा यह ferromagnetic and anti-ferromagnetic behavior भी शो करते हैं, तो हमारे iron, cobalt and nickel, these are ferromagnetic substances, anti-ferromagnetism occurs in several simple salts of iron plus 3, amand plus 2 and gadolinium plus 3, one important thing about ferromagnetism and anti-ferromagnetism is this, is these are related with the orientation, they disappear in solution, means, equal solid state में अपियर होगा यह behavior, अगर हम हम हमारे salt को यह compound को dissolve कर देते हैं, तो हमें यह behavior देखने को नहीं मिलेगा, यह हमारे first transition series के कुछ ions हैं, अगर हम इनके electronic configuration को देखें, तो शुरू में, जो scandium plus 3 है, इसमें आप देख रहे हैं कि कोई भी d electron नहीं है, या unpaid electron नहीं है, तो यह हमारा diamagnetic होगा, similarly zinc plus 2 जो है, इसके इंदर d10 configuration है, सारे के सारे electrons pair up हो गए हैं, तो यह यह भी हमारा diamagnetic होगा, इसके अलावा, d1 से लेकर के d9 तक हमारे जो यह ions हैं, free ions जो होगे, वो हमारे paramagnetic होगे, definitely d1 से लेकर के d5 तक paramagnetism की value बढ़ेगी, उसके बाद electrons की चुगे d कक्षकों की अंदर pairing start हो जाती है, तो paramagnetism की value में कमी आएगी, हम देखेंगे कि जैसे हमने देखा कि यह ना iron की case के अंदर, जो हमारे cfac की value जो हमने previous section में बात की थी, कि d orbitals की splitting हो जाती है, t2g and eg orbital में, तो जैसे suppose d4 case है, हमारे पस कोई आयन है, जिसके अंदर d4 electronic configuration है, तो उसके अंदर जब d orbitals की splitting हो गई है, तो d orbitals की splitting होने पर यह संभावना है, पहले तो 3 electron तो t2g orbital में unpaid रहेंगे, चौथा electron जो है, वो t2g में pair up भी हो सकता है, या फिर वो eg orbital के अंदर जा सकता है, ऐसी condition में हम देख रहे हैं कि हमारे पस number of unpaid electron दोनों cases में अलग होंगे, जब यह pair up हो जाता है, यानि कि low spin complex बनाता है, उस वक्त हमारे पस number of unpaid electron है 2, जब यह उपर चला जाता है, यानि कि pairing नहीं होती है, यह high spin complex बनता है, उस वक number of unpaid electron से 4, तो इस तरीके से हम magnetism को नाप के किसी भी complex का यह बता सकते हैं, कि उसका low spin complex है, या high spin complex है, या ligand का जो d orbitals के splitting के उपर effect क्या पढ़ रहा है, जैसे कि आप example देखेंगे, iron का hexa echo complex और hexa sino complex, क्योंकि बहुत strong field ligand है, यह splitting जागा करता है, d orbitals के अंदर, तो electron जो है, वो नीचे ही pair up हो जाते हैं, तो इसके अंदर number of unpaid electron दो ही बचेंगे, जबकि हमारे इसमें, जो high spin complex है, iron प्लस थी एक चलिवाद दी 5 केस है, तो इसके अंदर जब यह pair up हो जाएंगे नीचे, तो प्लस के वले एक unpaid electron बचेगा, जैसा कि साइनाइड के केस में होता है, साइनाइड कॉम्प्लेक्स में, और hexa echo iron complex केस में हम देखेंगे, तो splitting काम होती है, तो electrons उपर के orbitals में चले जाएंगे, ती 2G orbitals में और high spin complex का निर्माण करेंगे, हुआपे number of unpaid electron 5 मिलेंगे, फर दी 1st row transition elements, the observed magnetic moment may be considered to arise only from unpaid spins, and calculated using the spin-only formula, आप आगी की classes में देखेंगे, हम जब total magnetic moment किसी भी substance का निकालते हैं, तो उसमें कही तरीके के magnetism का contribution होता है, जिसमें मैंने दो अभी आप से बात कीते हैं, कि spin momentum and orbital momentum ये कई तरीके से कवर भी करते हैं, लेकिन 1st row transition elements के अंदर, केवल spin contribution होता है, इनका orbital contribution cancel हो जाता है, इस बहाव पे हम इनका जो magnetic moment mu है, वो spin-only formula से calculate कर सकते हैं, that is, mu is equals to under root 4s s plus 1, और अगर यहाँ पे s, जो आप देख रहे हैं, capital S है, ये total spin quantum number है, total spin quantum number वाई total unpaid electrons की, जो spin है, जो plus या minus half होती है, वो add हो जाती है, और इस तरीके से हमारे को, total spin quantum number s मिलती है, capital S, इसको हम unpaid electrons से correlate करें, तो mu is equals to under root n, n plus 2, mu b, bore magneton, इसकी unit होती है, इस spin-only formula की मदद से, जब हम ये calculate करते हैं, कि जो हमारे transition metal ions है, उनके calculated value क्या होनी चाहिए, अगर ये d1, d2, d3, d4 cases है, तो calculated value spin-only formula से हमारी इस में आती है, बीच वारी टे लाइन आप देख रहे हैं, column, observed values जो होती हैं, वो इस range में, last column में, हम देख सकते हैं, clearly, कि जो observed values हैं, वो calculated values से काफी हद तक match कर रही हैं, it means हम ये कह सकते हैं, कि first row transition elements की compounds, और complexes के अंदर, हमारे orbital contribution, ligand से cancel हो जाता है, केवल spin contribution रहता है, magnetic susceptibility, जो हमने बात की कि magnetism को, तो magnetic susceptibility को measure करने के लिए, गॉयस magnetic balance काम में ली जाती है, इसमें हम substance को इस capillary में फिल करके, और magnetic field में लटकाते हैं, capillary जो हैं, वो इक scientific balance से अटेज़ रहती हैं, और जब उसको magnetic field में रटकाया जाता है, तो उसकी weight में जो change आता है, उसको हम इस balance से measure करते हैं, और इस तरीगे से हम magnetic susceptibility काई calculate करते हैं, अब हम बात करेंगे, transition elements की last and very important property, that is catalytic activity, मैंने starting में बताया था, कि जो transition elements हैं, ये variable oxidation state show करते हैं, variable oxidation state show करने की वज़े से, इनके बहुत सारे compounds, and even metals in metallic state, these are very good catalyst, और industry में बहुत use होता है, कुछ examples हम बात करेंगे, TICL4, जैसे कि आपने सुना है, zigler natagatalyst, zigler natagatalyst, titanium tetrachloride, और trithyl aluminium का मिक्षर होता है, and ethylene polymerization में इसका बहुत use होता है, इसके stereogamistries के अंदर maintain रहती है, V2O5, converts SO2 to SO3, in the contact process for making H2SO4, so V2O5 एक बहुत अच्छा catalyst, इस contact process में use किया जाता है, MNO2, used as a catalyst to decompose KClO3 to give O2, FeCl3, used in the production of CCl4 from CS2 and Cl2, FeSO4 and H2O2, जिसको हम Fenton's reagent कहते हैं for oxidizing alcohols to aldehyde, free radicals का formation होता है, इस तरीगे से ही oxidation होता है, बहुत ही आसाने से alcohols का aldehyde के अंदर, आयरन, used in Haberbush process for making ammonia, very well known process, PdCl2, used in Vickers process for converting alkenes to aldehydes, this cycle है इसके, इसमें बताया गया है कि किस तरीगे से ये catalyst use होता है, Pyridium metal used for hydrogenation, platinum, PTO mixture, Adams catalyst जो कहलाता है, used for the reduction, very good catalyst for the reduction process is, platinum आपने सुना होगा, कई organic reactions में हम इसको काम में लेता है, CuCl2, Deccans process for making Cl2 from SCL, Nickel, रहने nickel का नाम आपने बहुत जगे सुना होगा, organic reactions में कि reduction के लिए, जहां पर की, बहुत strong reducing isn't की जरुवत होती है, हम रहेने nickels काम में लेते है, Nickel complexes, Rapis synthesis used in polymerization of alkynes, So, ये कुछ examples थे, जिसमें हमने बात की, कहां पर transition elements, इसके लावा भी इनके बहुत सारे compounds, and metal इसेल्फ यूज़ होते हैं, catalysis के अंदर, and catalysis में यूज़ होने के इनकी वज़े यही है, complexes के अंदर एक और important चीज़ होती है, कि ये homogenous catalysis में भी यूज़ होते हैं, चुकि ये soluble हो जाते हैं, किसी भी solvent में, और homogenous catalysis means, जब वो घुल जाता है, एक uniform mixture बना देता है, तो बहुत कम amount में भी catalysis बहुत effective हो जाता है, तो इस तरीके से transitional metal elements और उनके complexes, दोनों ही catalysis के अंदर, बहुत important role play करते हैं, Thank you.